मैंने पिछले कल सरकार की तरफ से रेस्लर्स को नियोता दिया था बाचीत के लिए बहुत अच्छे बाताबरण में सकारात्मक बाचीत बहुत संवेदनशीर मुद्दे पर हुई है और लगबग 6 गेंटे 40 बैठक में जिन मुद्दों पर चर्चा हुई उसमें जो आरोप लगाए गए हैं उन आरोपों की जांच पूरी करके 15 जुन तक चारशीट दायर की जाए और रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया का चुनाव 30 जुन तक किया जाए इंटर्नल कम्प्लेंट कमेटी रेस्लिंग फेडरेशन की बनाई जाए और उसकी अध्यक्षता कोई महिला करे जब तक Wrestling Federation of India के चुनाव नहीं होते तब तक IUA की Ad-Hoc Committee पर दो कोचिस का नाम प्रस्तावित किया गया है उसका तो कि Technical भी उसमें दिखते हैं बहुत आती इसलिए सुजाव दिये गये हैं कि दो कोचिस को उसके ओपर रखा जाए उस Committee में और जब Wrestling Federation of India के चुनाव हो वे एक अच्छी Federation के रूप में चले अच्छे पतादिकारी उसके चुनके आए उसके लिए खिराडियों से राईशुमारी हो लिए निवर्तमान अध्यक्ष ब्रिजबोशन सिंग्ग जिनकी तीन टर्म पूरी हुई है वो और उनसे संबंदित लोग उसमें चुनकर ना आए इस तरह कि उनकी मांग थी जो महिला खिलाडियों को या बाकी खिलाडियों को अवश्यक्ता और नवजार सेक्योरिटी उनको मिले जिन खिलाडियों के या अखाड़ों के या अकेडमिस के या कोचिस के खिलाव मुकदमे हैं उन मुकदमों को वापिस लेने की मांग की है ताकि उस पर कोई कानून या पुलिस के कारवाई ना की जा सके और खिलाडियों ने कहा है कि वो चाहते हैं कि पंदरा जून तक चारशीट दायर हो और वो भी अपना कोई भी इस पर परदर्शन या उनसे जुड़े हुए कोई भी संगर्शन नहीं करेंगे और उन सब को भी इस बादचीत से अवगत कराएंगे उन सब को अपनी जाक के बादचीत देवराई सर्सरकार ने कितनी मांगे मानी हैं यह सारी बाते ही हमारी आमसहमती से हुई हैं उनके सुझावते कि यह करना चाहिए मांगें भी सुझाव भी आप इसको किसी रूप में लेना चाहें और सरकार ने बड़े खुले मन के साथ सभी विश्यों पर हाई ने बहुत बात रहे है और वा पर जाकर भी अपने समर्थकों के साथ इस बात को रताएMC अवज पाला है। बहुत मुद्रा रिगोशें के ही हैं आरेश्रा बनात applies आ söz पंदरा जून तक चारशीट करने की बात कही है करेंगे